ये श्रीडाम दोस्तों वेलकम बैक टू मैं चैनल और सम्कोडिंग्स मैं वापिस आया हूं इस टैक की वीडियो लेकर इस वीडियो में हम स्टैक के बारे में और कंप्यूटिशनल थिंकिंग के बारे में पूरा पढ़ेंगे तो मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं स्ट होता है जो की यूज होता है पाइफन में डाटा स्ट्रक्टर जो लिस्ट से इंप्लिमेंट किया जाता है और यह लाश्ट आउट के बेसे पे चलता है यह प्रिंसिपल है और मैं आपको अगर दिखाऊं तो इसका मतलब होता है अगर मान लीचे यह आपको कोई स्टैक है ठीक है और यह आपके कुछ जो आपके डाटा है वो है ठीक है यह तीन डाटा है आपके पास तो स्टैक में लास्ट फर्स्ट आउट का मतलब यह है अगर मान दीजिए मैंने इसे एंटर कर दिया स्टैक के अंदर बिच में जो लास्त में आया है वही पहले वहाया नीचे से निकालेंगे पिर ईस वाले को बीच में खूल सकते ठीक है तो यह होता स्टैक का स्ट्रक्ट्ट सथ कुए यहा पें में डिटेछ जो पहले बार जाएगा और यह इसके बारे में कुछ रखिया है बाकी हमारे पास अपने सिलेबस में सिर्फ दो चीज़े हैं जो हमें करनी है वह है पुछ और पॉप तो मैं अपनी पाइथन विंडोस खोल लेता हूं आप वह दिखाने के लिए पुछ बेसिकल एक फंक्शन होता है जो की यूज होता है किसी डाटा को उसमें डालने के लिए स्टैक में अगर मैं आपको बताता तो हमें user defined function बनाना होता है push के लिए तो यहां करता हूँ def push और इसके अंदर आपको डालना होता है stack ठीक है और उसके बाद इसमें करना है हमें हम यहां पर data लेंगे user से कि क्या push करना है तो मैं यहां कर देता हूँ कि data equal to input और enter the data to be pushed और इसके बाद stack.push data ठीक है और फिर इसे call करना है मैं तो यहां पर push और इसके अंदर stack अब इसे run करूँगा मैं तो इसे save कर लेता हूँ stack के नाम से देखो enter data to be pushed hello डाल देता हूँ यहां error आया है अच्छा मैंने append डालना था है यहां पर push डाल दिया मैंने stack.append होता है हमारा function ठीक है यहां पर newline character भी डाल देता हूँ run करते हैं से तो देखो enter data to be pushed hello हो गया वो push अब देखो मैं आप कर देता हूँ कि वो बार-बार लेता है और बताए क्या push हुआ है तो मैं सबसे पहले हैं print कर दूंगा def में stack push में ही की print data is pushed ठीक है उसके बाद मैं एक input लूंगा और इसे लिए देता हूँ choice equal to input इसमें डालता हूँ मैं press capital y या small y to push more data और capital slash n डाल देता हूँ मैं new line character के लिए और if choice in capital y या small y then then push करना है दुबारा और उसके डालना है stack उसके अंदर ठीक है तो यह पुष्ट करवाता जाएगा जब तक आप चाहोगे अब देखो इसने पुछा एंटर data to be pushed में डालता हूं और पुष्ट करना है यह उस और कुछ पुछ करना है यस आई यूश और कुछ करना है नहीं डाल देता हूं तो इसने एंट एक्जित कर दिया यह दो पुछ हो गया होंगे इसमें लिए मैं last में stack पो भी प्रिंट करके दिखा देता हूं और अन्सायूस और हर्ट थीक है तो यह होता है हमारा पुछ फंक्शन उसके बाद आता है हमारा पॉप फंक्शन पहले मैं इसे कट कर लेता हूं तो पॉप बेसिकली जो लास्ट वाला तो पास उसके बाद stack बना देता हूं मैं खाली लेस्ट ठीक है और पॉप कर देता हूं स्टैक बल्कि यहां प्रिंट करते हैं कि आप कि स्टैक डॉट कि पॉप बल्कि पॉप स्टैक डॉट पॉप और स्टैक अशनॡद करें यहां फिर से हम पॉप मंगी यूज़ कर दें आइक है यही कंड करता है तो मैं करोंगा रहे हैं तो उन्हां करोंगा कॉरक हिए लेकिन अगर मैं मैं ऐसी इसे रन कर देता हूं तो मुझे पता नीच लेगा कि क्या पॉप हुआ है तो मैं ऐसे प्रिंट कर दूँगा प्रिंट स्टैक डॉट पॉप कॉमा इस पॉब्ड और दोस्तों तुम सोच रहे होगे कि मैंने यह प्रिंट के अंदर यह फंक्शन की यूज कि अलग से प्रिंट कर दूँ उन्हें और अगर मैं यह इसे यहां से कट कर दूँग और एक कॉमा कट दूँगा एकवल टूर दूग जया टाला था आई स्टैग.टब ठीक है समझे तो अभी बिल्कुल सही चल जाएगा हमारा रंद करके दिखा देता हूं अभी तो स्टेक खाली है इसलिए इसने यह एरर दिया तो मैं यहां पर करूंगा इफ स्टेक if sec not equal to empty list ठीक है तब करना है यह जो हमने दिया है यहां पर यह चीज तब करनी है ठीक है यहां से space अठा देता हूं else क्या करना है else print stack is empty इसे run करेंगे अब देखो stack is empty बता रहे है इसने अगर मैं आप एक कुछ डाल दो इसमें मान लीजिए अन्ष और आयूश और हर्स तो देखो इसमें last में हर्स है हमारे पास ठीक है तो यह सबसे पहले हर्स को पॉप करेगा देखो हर्स पॉप्ड मैं stack को भी प्रिंट कर लेता हूं यहां पर और एक सेगड़ हां तो मैं stack को भी प्रिंट कर लेता हूं यह प्रिंट अब रन करते हैं तो देखो हर्स पॉप्ड और अंश्क और आयूश यह stack में बचे हैं ठीक है तो यह होता है हमारा push or pop function अब मान लीजिए मैं को दोनों एक साथ करना है तो एक program बनाते है push or pop को दोनों को लेकर ठीक है तो मैं पहले stack ले लेता हूं stack को empty list और while true में चलाता हूं ताकि वो बार-बार देता रहे है while true उसके बाद input ले लेता है data करके बल्कि choice करके ले लेता है choice equal to यहां पर equal to नहीं आना input और int input डालता है int input एंटर या press one to push element उसके बाद new line character फिर डालता है press two to pop element फिर new line character और प्रेस एंटिंग एल्स तू ब्रेक ठीक है समझे इंपुट में डाल दिया हम नहीं है एक मिनट मैं इसे यहां से पहीं से बीच से तोड़ देता हूं कि हमें दिख जाए और यहां पर डाल देता हूं मैं triple quotes ताकि वह multiple lines के लिए ले ले उसे ठीक है multiple line strings के लिए triple quotes अब choice आ गई हमारे पास अब मुझे कहना है कि if यहां पर एक और bracket आएगा last में हुआ है इफ जो चॉइस है हमारी इफ चॉइस इक्वल इक्वल टू वन देन कर दो की स्टैक में हमें पुश करना है ठीक है तो पुश स्टैक अलफ स्टैक स्टैक ने चॉइस एक्वल इक्वल टू टू यहां पर दो स्टैक से ठीक है यहां पर एक टीड रेक्ट आएगा और एल्स कर दो बेट ठीक है और यहां पर देफ कर देता हूं ठीक उसके अंदर लेंगे हम स्टेक और यहां पर कर देंगे डाटा इक्वल टू इन्पूट एंटर डाटा टू भी पूस्टू और फिर उस दाटा को कर दो अपेंड स्टेक में यानिकी स्टेक डॉट अपेंड और डाटा ठीक है यह हो गया हमारा पुश्वंक्षन और यहां पर कर दो कि क्या पुश हुआ है उसके लिए कर दो प्रेंट डाटा एस इक्वल टू नहीं दाटा इस पुश्ट ठीक है और फिर लास्ट में प्रिंट करा लेंगे स्टेक को और यहां कर देता हूं डैप पॉप इसके अंदर स्टेक ले लिया और यहां पर करना है हमें एक्वल टू स्टेक डॉट पॉप और प्रिंट एकॉमा इस पॉप ठीक है और इसे में डाल देता हूं अगर यह एम्टी नहीं है तो इप स्टेक नॉट इक्वल खाली लिस्ट देन यह करना है हमें एल्स पॉरा पंक्षन पॉरा पॉड यहां पर और लास्ट में हमें पुस और पॉप के बाद कुछा आपक के बाद नहीं लास्ट में प्रिंट करा जाता है इस्टेक को वाइल टुकर बाद देक कर लेग के बाद अब रन करते हैं एक मिनट यहां जा रहा है अच्छा यह नियू लाइन में आ गया ना इस आटाई जेता हूं गया वह वहीं पर आ गया अब रन करते हैं देखो पहले इसके लास्ट में पर मैं एक नियू लाइन डाल दूँ यहां पर आपर कहां अब रन करूंगा तो यह पुरा दूबारा कर दिया पुष कर लिए पॉप के लिए तो वह वह वाला ने दिया है तो उसे दुबारा रन कर दे रहा है ठीक है तो पुछ में वापिस आते हैं इसमें डालता हूं मैं कि इसमें कुछ और एक और वेरिवल का नाम ले लेते हैं ताकि वो पूछे कि और करना है या नहीं तो को नम करके लिए लेता हूं नम इक्वल टू इन्पूट प्रेस वाई कैपितल वाई या स्मॉल वाई तो पुछ मोर ठीक है और फिर इप नम इन कैपितल वाई या स्मॉल वाई देन उसको दुबारा चला दो स्टैक के साथ यह रिकर्जन हों गया हमारा ठीक है सेम चीज़ है मैं पॉप में करनी है इच्छे कॉपी करके डाल देता हूं पॉप में और यहां पर पॉप मोर कर देता हूं यहां एन्टर टाटा तो बीपुषद में सॉनियो juvenile पर खंड마 करते हैं। इसनी पूप मैं को पूस्च करना है फेलो पुस करना तो आप करना नहीं अब और कोई पूस्थ नहीं करना तो अब कुछ करना है तो यहाँ पर अपना इफ दबाव करते तो तो अब यहाँ पर अब यहाँ यह नहीं सकते हैं तो मैं वहाँ पर हटा देता हूं एनिफिंग को यहां पर यह डाला था ना एनी अधर नंबर डाल देते हैं अधर नंबर ठीक है दन करते हैं पुष करना है अंच को और और कुछ पूश नहीं करना अब मैं पॉप कर देता हूं आई उसको और कुछ नहीं करना तो अब अन्च रहें तो यह हमारे पंक्शन से लिए इंप्लिमेंट किया हमने इस्टैक को यह होता है और ज्यादा कोई बड़ी चीज निया है बेसिक प्र पूरा कोर्स कंप्लीट कर लिया अपना अपने टम्टू का बाकी मैं अपनी लाइव वीडियो में करवा चुका हूं और अभी चार बजे यह अगर आप लोग बाद में देखोगे तो फिर जून बारा शाम चार बजे हमने लाइव की है तो उसमें मोस्ट इंपोर्टेंट कोशन्स हैं वो जरूर देखेगा थैंक यू जैस्रीयाम